अगर आप लोग मध्य प्रदेश के किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो आपका MPPSC हो या व्यापम के तमाम एग्जाम होते रहते हैं, शिक्षक भर्तियां होती रहती हैं, पुलिस कांस्टेबल के लिए होते रहते हैं, एसआई दरोगा के लिए होते रहते हैं, आपके पटवारी, जेल प्रहरी, इस तरह के अनेकों एग्जाम होते हैं। और इन एग्जाम के अगर पुराने क्वेश्चंस पेपर उठा के देखें ना, तो आप सभी को मालूम होगा कि करंट अफेयर्स से जो वर्तमान में जो घटनाएं घटती रहती हैं उनसे आपकी परीक्षाओं में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो पिछली क्लास में आप लोगों ने देखा होगा कि जनवरी 2022 में जो घटनाएं घटी उनके बारे में हम लोगों ने एक सामान्य चर्चा की थी, महत्वपूर्ण पॉइंट देखे थे। ये आपका February 2022 में जो घटनाएं घटी हैं उनके बारे में एक ओवरव्यू हम लोग ले लेते हैं। एक बार मध्य प्रदेश को देख लीजिए, आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं, ये आप देखिए क्या है, मध्य प्रदेश है। और भारत में इसे map में देख लीजिए, देखिए ये है भारत और बीच में आप लोग देखते हैं मध्य प्रदेश को, और भोपाल इसकी राजधानी है। 1 नवंबर 1956 में इसे राज्य बनाया गया था। 1 नवंबर को आप लोग मध्य प्रदेश दिवस मनाते हैं। एक नवंबर उन्नीस सौ, एक नवंबर सन 2000 में मध्य प्रदेश से अलग करके छत्तीसगढ़ राज्य बना था। छत्तीसगढ़ पहले मध्य प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। देखिए इसकी सीमा उत्तर प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़ से लगती है मध्य प्रदेश की सीमा। और मध्य प्रदेश नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। मध्य प्रदेश को हृदय प्रदेश का नाम किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। यहाँ की राजभाषा हिंदी देखने को मिलेगी। राजकीय पक्षी दूधरा साहिबुलबुल है, पैराडाइज फ्लाई केचर के नाम से भी जानते हैं। राजकीय पशु यहाँ बारहसिंघा बेडरी प्रजाति का है। राजकीय वृक्ष की बात करें तो आप देखेंगे क्या है, बरगद है। और आप लोगों को मालूम होना चाहिए राजकीय पशु पक्षी वृक्ष 1 नवंबर 1981 में जब राज्य की 25वीं वर्षगांठ मनाई जा रही थी उस समय घोषित किए गए थे। राजकीय पुष्प की बात करें तो सफेद लिली, और राजकीय खेल की बात करें तो मल मलखम्ब देखने को मिलेगा, 2013 में इसे घोषित किया गया था। मध्य प्रदेश का राजकीय नाट्य माछ है, राज्य का नृत्य राई है, राज्य की फसल सोयाबीन है, इसीलिए आप लोग सोया प्रदेश के नाम से भी जानते हैं। यहाँ की राजकीय मछली महासीर देखने को मिलेगी, 2013 में घोषित किया गया था। मध्य प्रदेश का गान मेरा मध्य प्रदेश देखने को मिलेगा। और मध्य प्रदेश गान के रचनाकार कौन थे? श्री महेश श्रीवास्तव थे। और राज राजकीय चिन्ह की बात करें तो 24 स्तूप की आकृति आकृति के अंदर एक वृक्ष जिसमें गेहूं और धान की बालियां देखने को मिलेगी। मध्य प्रदेश को नदियों का मायका कहते हैं, हृदय प्रदेश कहते हैं, कोहिनूर प्रदेश कहते हैं, हीरा प्रदेश कहते हैं, लघु भारत कहते हैं, टाइगर स्टेट कहते हैं, सेंट्रल प्रोविंस कहते हैं, बरार के नाम से भी जानते हैं। इसका क्षेत्रफल की बात करें तो 3,08,245 वर्ग किलोमीटर मिल जाता है, कहीं 3,08,252 वर्ग किलोमीटर भी देखने को मिलता है। यहाँ विधानसभा में आप देखेंगे कि आपकी विधानसभा में कितनी सीटें हैं? आप देखेंगे 230 सीटें देखने को मिलेंगी। राज्यसभा में आपकी 11 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 29 सीटें आपको देखने को मिल जाएंगी। और मध्य प्रदेश में विधानसभा में सीटों की आरक्षण की बात करें तो अनुसूचित जाति के लिए 35 सीटें आरक्षित हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस पर सैंतालीस सीटें आरक्षित हैं। वहीं लोकसभा में सीटों के आरक्षण की बात करें तो अनुसूचित जाति के लिए 4 सीटें हैं और अनुसूचित जनजाति के लिए 6 सीटें हैं। मध्य प्रदेश का उच्च न्यायालय देखें तो आपको जबलपुर में देखने को मिलेगी। इसकी दो खंडपीठ है, इंदौर और ग्वालियर। और यहाँ अगर मध्य प्रदेश को देखें तो आप देखिए सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? सिंगरौली। और सबसे पूर्वी जिला कौन सा है? सिंगरौली। सबसे पश्चिमी जिला कौन सा है? ये आप देखेंगे अलीराजपुर, ये अलीराजपुर है। सबसे उत्तर में कौन सा है? ये आप देखिए मुरैना है। और मध्य में सागर आपको देखने को मिलेगा और दक्षिण में आप देखेंगे बुरहानपुर देखने को मिलेगा। ठीक है, ये भी आप लोग याद रखिएगा। प्रथम राज्यपाल मध्य प्रदेश के डॉक्टर पट्टाभी सीतारमैया थे। प्रथम मुख्यमंत्री आप देखेंगे पंडित रविशंकर शुक्ल थे। ये भी आप लोग याद रखा करिएगा, इनसे क्वेश्चंस कई बार पूछ लेते हैं और ये सब आप लोग पढ़ते भी होंगे। मध्य प्रदेश से कर्क रेखा भी जाती है, याद रखिएगा, और जो मानक समय रेखा है वो भी जाती है सिंगरौली से केवल। पहली खबर है February महीने की। 1 February 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने राम वन गमन पथ पुनरावलोकन पुस्तक का अपने निवास कार्यालय में विमोचन किया है। इस अवसर पर इसके लेखक, इस पुस्तक के लेखक डॉक्टर रामगोपाल सोनी तथा प्रकाशित उज्जैन के पुष्कर बहेती उपस्थित थे। डॉक्टर सोनी भारतीय वन सेवा के सेवानिवृत्त अधिकारी हैं और भी अपर प्रधान मुख्य वन संरक्षक पद के से सेवानिवृत्त हुए हैं। और पुस्तक के लेखक डॉक्टर डॉक्टर रामगोपाल सोनी ने बताया कि इस पुस्तक के से जहां एक और राम वन गमन के वास्तविक पथ का मार्ग प्रशस्त होगा, वहीं प्रमुख संतों के आश्रम उनके महत्व के को लोग जान सकेंगे। और कालांतर में इस क्षेत्र में धार्मिक पर्यटन को प्रोत्साहन करने में यह भी पुस्तक सहायक होगी। यह पुस्तक 11 अध्यायों में विभाजित है, जिसमें 316 पृष्ठ हैं। इस पुस्तक में विभिन्न आश्रमों का भी वर्णन किया गया है। और इस पुस्तक में विश्वामित्र के साथ राम लक्ष्मण की वनगमन, अयोध्या से चित्रकूट, चित्रकूट से अमरकंटक, अमरकंटक से दंडकारण्य, पंचवटी से किष्किंधा, प्रवर्षण पर्वत से लंका की ओर प्रस्थान, सेतु बांध और लंका से पुष्पक विमान से अयोध्या आगमन का उल्लेख इस किताब में देखने को मिलेगा। इसके लेखक कौन है? डॉक्टर रामगोपाल सोनी। ये डायरेक्ट ही क्वेश्चंस पूछ लेगा आपसे। अगली खबर खबर है 1 February 2022 को मध्य प्रदेश के खेल एवं युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने बताया कि राज्य शूटिंग अकादमी में अंतर्राष्ट्रीय स्तर के अत्याधुनिक इंडोर फाइनल शूटिंग रेंज का निर्माण किया जाएगा। और याद रहे, मध्य प्रदेश ने शूटिंग वर्ल्ड कप की मेजबानी का प्रस्ताव भेजा है और इस रेंज के बन जाने पर मध्य प्रदेश वर्ल्ड कप का आयोजन किया जा सकेगा। और खेल मंत्री ने कहा है कि शूटिंग के लिए पूरे प्रदेश में दोबारा टैलेंट सर्च किया जाएगा और सिर्फ भोपाल इंदौर के बच्चों को ही नहीं, सुदूर इलाकों से भी नई प्रतिभाओं को खोजा और तैयार किया जाएगा। उन्होंने प्रशिक्षकों को प्रत्येक खिलाड़ी के खेल के सकारात्मक और कमजोर पक्ष की लगातार मॉनिटरिंग करने और प्रशासनिक और व्यवस्था में कमी होने पर खेल संचालक को अवगत कराने का निर्देश दिया है। खेल मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने वाटर स्पोर्ट्स अकादमी की सलालम विधा की समीक्षा के दौरान कहा है कि ओलंपिक की तर्ज पर भोपाल में आर्टिफिशियल सलालम कोर्स विकसित किया जाएगा और इससे क्या रहेगा कि हमारे देश के खिलाड़ी और बहुत सारे मेडल जीत कर लाएंगे। अगली खबर है, 1 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के ऊर्जा मंत्री प्रद्युम्न सिंह तोमर ने बताया कि एमपी पावर मैनेजमेंट कंपनी के क्षेत्र के अंतर्गत 1 जनवरी 2005 अथवा इसके बाद नियुक्त राष्ट्रीय पेंशन योजना के पात्र कार्मिकों के लिए कंपनी द्वारा मासिक अंशदान, वेतन और महंगाई भत्ते की राशि चौदह प्रतिशत कर दिया गया है और यह आदेश 1 अप्रैल 2021 से प्रभावी होगा और कार्मिक द्वारा देय मासिक अंशदान, वेतन और महंगाई भत्ते का 10 प्रतिशत यथावत रहेगा। बड़ी दर से कंपनी अंशदान की राशि माह फरवरी 2022 के वेतन भुगतान के साथ जमा होना शुरू होगी और 1 अप्रैल 2021 से 31 जनवरी 2022 तक की अवधि के कंपनी अंशदान की बकाया राशि को मार्च और अप्रैल 2022 में दो समान किस्तों में जमा किया जाएगा, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर है, 2 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के पर्यावरण मंत्री मध्य प्रदेश के पर्यावरण मंत्री हरदीप सिंह डंग ने विश्व वेटलैंड दिवस को मध्य प्रदेश के रामसर साइट भोज वेटलैंड में पिछले 45 दिनों से चल रही पक्षी गणना का समापन किया है और 2 फरवरी को आप लोग वेटलैंड दिवस भी मनाते हैं। और इसमें आप देखें, राज्य वेटलैंड भोपाल वर्ष वन विहार राष्ट्रीय उद्यान, राज्य वेटलैंड प्राधिकरण और बीएनएस नेचर सेवियर्स के संयुक्त तत्वाधान में 8 चरणों में हुई पक्षी गणना में देश के 200 से अधिक प्रतिभागियों ने भाग लिया। प्रतिभागियों ने में महाराष्ट्र, कर्नाटक, छत्तीसगढ़, बिहार आदि राज्यों के वरिष्ठ वन अधिकारी, पक्षी विशेषज्ञ, पक्षी वैज्ञानिक, फोटोग्राफर्स, विद्यार्थी और पक्षी प्रेमी शामिल हुए। भोज वेटलैंड में हुई शरदकालीन पक्षी गणना में 207 प्रजातियों के पक्षियों की पहचान की गई और इस बार भोपाल के वन विहार में प्रवासी पक्षियों में हजारों किलोमीटर की दूरी तय कर आने वाले दुर्लभ पक्षी भी शामिल हैं। और प्रवासी पक्षियों में bar headed grebe, grey grey leg geese, red crested pochard, common pochard, Eurasian pigeon और northern plover, common coot, comb comb duck, ruddy shelduck, common teal और little grebe, spot billed duck, cotton teal, grey headed lapwing, common snipe, red naped ibis, glossy ibis, black headed ibis, patten painted stork, open bill stork, blue throat, Eurasian wryneck, black red start, black bittern, chestnut bittern, long tailed minivet, booted warbler, Asian brown flycatcher, black headed bunting, red headed bunting, brown headed gull, पलास गल आदि की पहचान की गई है इसमें। और वन विहार राष्ट्रीय उद्यान के सहायक संचालक ए के जैन ने बताया कि गणना के लिए भोज वेटलैंड को पाँच जोन में बांटा गया। बिसनखेड़ी से बीलखेड़ा, बमोरी छोटे तालाब से बैरागढ़, बोरखन तथा नीलवड़ से खजूरी। भोज वेटलैंड के किनारे स्थित वन विहार में इस बार दुर्लभ प्रजाति के प्रवासी पक्षी grey leg leg geese, bar headed geese और black bittern, chestnut bittern, grey headed lapwing, peregrine falcon, long tailed minivet पक्षी भी अनुपयुक्त विचरण करते हुए देखे गए इसमें। अगली खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में जारी आंकड़ों के अनुसार मध्य प्रदेश के पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर ने दिसंबर 2021 में कुल ट्रांजैक्शन में से इक्यानवे दशमलव तेरह प्रतिशत डिजिटल ट्रांजैक्शन के रूप में दर्ज करते हुए देश की सभी विद्युत वितरण कंपनियों में पहला स्थान हासिल किया है। और डिजिटल इंडिया की बात हो रही है तो ये भी जरूरी है। मध्य प्रदेश के पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर के बाद government of Goa electricity department दूसरे और मैसर्स टावर पावर मुंबई तीसरे स्थान पर आए। पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी में दर्ज हुए आंकड़ों के अनुसार कुल चौबीस लाख अठहत्तर हजार दो सौ बयासी ट्रांजैक्शन में से बाईस लाख अंठावन हजार चार सौ साठ ट्रांजैक्शन डिजिटल माध्यम से किए गए। कंपनी द्वारा दिसंबर माह में संग्रहित की गई कुल राजस्व राशि पाँच सौ उन्नीस दशमलव ग्यारह करोड़ से में से तीन सौ नब्बे दशमलव पैंतालीस करोड़ रुपए उपभोक्ताओं द्वारा डिजिटल माध्यमों से जमा किए गए हैं। और मध्य प्रदेश पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड जबलपुर द्वारा बिजली बिलों के भुगतान के लिए विभिन्न पेमेंट गेटवे को अधिकृत किया गया है और इसमें credit card, debit card, payment wallets, internet banking, UPI आदि विभिन्न डिजिटल माध्यमों से सुरक्षित और आसानी से भुगतान किया जा सकता है। तो अच्छी बात है। अगली खबर चलते हैं। हाल ही में केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश के तीन स्थानों, इसमें आप देखें होशंगाबाद, शिवपुरी और बाबई के नाम परिवर्तन करके करने की राज्य सरकार के प्रस्ताव को अनुमति प्रदान की गई है। और हमारे देश में आप देखते हैं नाम बदलने की परंपरा बड़ी है, ये तो आप लोग सुनते भी रहते होंगे। तो मध्य प्रदेश सरकार द्वारा होशंगाबाद का नाम नर्मदापुरम, ये नया नाम है नर्मदापुरम, ये आप लोग जरूर याद रखिएगा। और शिवपुरी का कुंडेश्वर धाम, शिवपुरी का कुंडेश्वर धाम, बाबई का माखन नगर किए जाने का प्रस्ताव वर्ष 2021 में केंद्र सरकार को भेजा गया था, जिसे केंद्र सरकार ने स्वीकार कर लिया है। याद रहे, रेलवे स्टेशनों, गांव, कस्बों और शहरों का नाम बदलने के लिए राज्य सरकार को केंद्रीय गृह मंत्रालय से एनओसी प्राप्त करना अनिवार्य होता है। और नर्मदा नदी के दक्षिण पर अवस्थित होशंगाबाद का, होशंगाबाद का नाम मालवा के शासक होशंग शाह के नाम पर रखा गया था, जबकि बाबई भारतीय काव्य के प्रख्यात छायावादी रचनाकार माखनलाल चतुर्वेदी का जन्म स्थान भी है। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं।
तीन फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास सारंग ने बताया कि प्रदेश में चिकित्सा का शिक्षा पाठ्यक्रम हिंदी में किए जाने के परिपालन में चिकित्सा शिक्षा विभाग द्वारा कार्रवाई शुरू कर दी गई है। यानी कि कहने का मतलब है यहाँ जो मेडिकल की होती है ना चिकित्सा की शिक्षा, वो हिंदी में की जाएगी। और प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा विभाग के अधीन संचालित चिकित्सा महाविद्यालयों में चिकित्सा पाठ्यक्रम को हिंदी में पढ़ाए जाने की कार्रवाई के अनुक्रम में गांधी चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल से इसकी शुरुआत हुई। गांधी चिकित्सा महाविद्यालय भोपाल से। और याद रहे, मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान द्वारा गणतंत्र दिवस पर प्रदेशवासियों के नाम अपने संदेश में प्रदेश में चिकित्सा शिक्षा का पाठ्यक्रम में हिंदी किए जाने की घोषणा की गई है। और इस कार्रवाई के पूर्ण होने पर मध्य प्रदेश देश में प्रथम राज्य होगा जहाँ चिकित्सा का शिक्षा का पाठ्यक्रम और अध्यापन हिंदी में होगा। और हिंदी को हम लोग कहते हैं राष्ट्रीय भाषा बनाने की बात होती रहती है। प्रथम चरण में चिकित्सा शिक्षा के पाठ्यक्रम को पढ़ाते समय चिकित्सा शिक्षकों द्वारा हिंदी भाषा का अधिकाधिक प्रयोग किया जाएगा। साथ ही प्रथम वर्ष के चिकित्सा छात्रों की स्टडी कर आकलन किया जाएगा और पहले हिंदी पृष्ठभूमि के छात्रों का दो माह अंग्रेजी माध्यम से और तीन दो माह हिंदी भाषा के उपयोग से पठन पाठन का आकलन भी किया जाएगा। अभी अधिकतर पढ़ाई आप देखते थे इंग्लिश में होती थी। किसमें? इंग्लिश में होती है। द्वितीय चरण में एमबीबीएस प्रथम वर्ष के तीन विषयों एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री की पूरक संदर्भ पुस्तकों को हिंदी भाषा में तैयार किया जाएगा। इस कार्य योजना को पूरा करने के लिए तीन समिति बनाई गई है। और चिकित्सा पाठ्यक्रम में हिंदी का उपयोग हिंदी में पूरक संदर्भ पुस्तकों को तैयार करने की कार्य योजना बनाने के लिए समिति गठित की गई है। कार्य योजना को मूर्त रूप देने के लिए अटल बिहारी हिंदी विश्वविद्यालय का मार्गदर्शन प्राप्त किया जाएगा और इससे इस विकल्प का क्रियान्वयन सुनिश्चित हो सकेगा। और एमबीबीएस प्रथम वर्ष के विषय एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री की हिंदी में पूरक संदर्भ पुस्तकें तैयार करने के लिए उपसमिति का गठित की गई है। और द्वितीय उपसमिति द्वारा हिंदी में तैयार किए गए विषयों को पुनः सूक्ष्म रूप से परिष्कृत करने के लिए एक सत्यापन उपसमिति भी गठित की गई है। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये कह रहा है कि दो फरवरी कितना चार फरवरी 2022 को मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि मध्य प्रदेश सरकार द्वारा इस वर्ष से मध्य प्रदेश रत्न, मध्य प्रदेश गौरव और मध्य प्रदेश श्री पुरस्कार प्रारंभ करेगी और इस वर्ष से पुरस्कार नवंबर माह में प्रदान किए जाएंगे। ये पुरस्कार कला, संस्कृति, साहित्य, विज्ञान, चिकित्सा, शिक्षा आदि से क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने वालों को दिए जाएंगे। और मुख्यमंत्री चौहान ने ये बातें अपने निवास पर इस वर्ष पद्मश्री सम्मान के लिए चयनित और गत वर्षों में पद्मश्री सम्मान प्राप्त कर चुकी प्रदेश की विभूतियों को सम्मानित करते हुए कही है। और मुख्यमंत्री ने इस वर्ष पद्म सम्मान प्राप्त करने वाले प्रदेश की विभूति और डॉक्टर स्वर्गीय डॉक्टर एन पी मिश्रा, उनके पुत्र सुनील मिश्रा ने ही लिया है, क्योंकि आप देखते हैं कि उनकी डेथ हो चुकी है। दुर्गाबाई व्याम, अर्जुन सिंह धुर्वे और पंडित राम साहेब पांडे के साथ ही गत वर्षों में पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित मध्य प्रदेश की विभूतियों में भज्जू श्याम, विजय दत्त श्रीधर, कपिल तिवारी, भूरीबाई को भी सम्मानित किया गया है। और डॉक्टर स्वर्गीय डॉक्टर एन पी मिश्रा ने चिकित्सा क्षेत्र में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर प्रदेश और देश का नाम गौरवान्वित किया था। भज्जू श्याम और दुर्गाबाई व्यायाम गोंडी चित्रकला के क्षेत्र में विशिष्ट नाम है। प्रकृति एवं लोक कलाओं पर आधारित इनके चित्र अत्यंत विशिष्ट हैं। अर्जुन सिंह धुर्वे का जनजातीय संस्कृति को विशेष पहचान दिलाने में अमूल्य योगदान है। राम साहेब पांडे ने राई नृत्य को दुनिया में नया स्वरूप एवं सम्मान दिया है। और पत्रकारिता एवं लेखन के क्षेत्र में विजय दत्त श्रीधर देश में अपनी अलग पहचान रखते हैं। उन्होंने सप्रे संग्रहालय की स्थापना की और कपिल तिवारी ने जनजातीय संस्कृति के संरक्षण और विकास में अमूल्य योगदान भी दिया। तो इनके नाम याद रखिएगा। फिर आप देखेंगे ये बात है कब की, 5-6 फरवरी 2022 को Maulana Azad institute of technology MINIT Bhopal के इंटरप्रेन्योरशिप सेल द्वारा दो दिवसीय स्टार्टअप एक्सपो 2022 का आयोजन किया गया। इस एक्सपो का शुभारंभ मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने किया है। इस एक्सपो के माध्यम से 17 से 25 वर्ष की आयु के युवाओं में उद्यमशीलता बढ़ाने और स्टार्टअप स्थापित करने के लिए दिशा दर्शन देने का कार्य किया गया है। और मिनिट के विद्यार्थियों, देश विदेश के उद्यमियों, निवेशकों और प्रमोटर्स को जोड़ने के लिए इंटरप्रेन्योरशिप सेल बनाया गया है। और मुख्यमंत्री ने मध्य प्रदेश शीघ्र नई ही नई स्टार्टअप पॉलिसी तैयार कर उसे लागू करना है करेगा। इसके अलावा ग्लोबल स्टार्टअप इन्वेस्टर समिट के विचार को भी जमीन पर उतारा जाएगा। इस वर्ष मध्य प्रदेश में स्टार्टअप स्थापित स्टार्टअप में से कम से कम दो स्टार्टअप्स को यूनिकॉर्न स्टार्टअप्स का दर्जा दिलाने के प्रयास किए जाएंगे। और याद रहे, एक बिलियन डॉलर से अधिक मार्केट वैल्यू से यूनिकॉर्न बनते हैं और देश में इस समय 80 से अधिक यूनिकॉर्न बन गए हैं। एक कदम आगे बढ़ते हुए भारत में डेकाकॉर्न कंपनियां भी स्थापित होने लगी हैं। डेकाकॉर्न 10 बिलियन डॉलर से अधिक की मार्केट वैल्यू से संभव होता है। और याद रहे, वर्तमान में मध्य प्रदेश में लगभग 1800 स्टार्टअप स्थापित हो चुके हैं। इनमें से 40% स्टार्टअप महिलाओं ने स्थापित किए हैं। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। 5 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के सूक्ष्म लघु मध्यम उद्यम विभाग विज्ञान और प्रौद्योगिकी मंत्री ओम प्रकाश सखलेचा ने प्रोजेक्ट मिराई का वर्चुअली शुभारंभ किया है। प्रोजेक्ट मिराई ये नीमच जिले के जावद विकासखंड के 20 हायर सेकेंडरी शालाओं के 60 विद्यार्थियों का चयन प्रोजेक्ट मिराई में जापानी भाषा सीखने के लिए हुआ है। प्रोजेक्ट मिराई में जावद विकासखंड के 200 विद्यार्थियों का चयन किया गया था, जिनका कौशल परीक्षा इन्फोसिस द्वारा ऑनलाइन किया गया। परीक्षण के बाद मेरिट के आधार पर 60 विद्यार्थियों का चयन किया गया, जिन्हें 7 फरवरी से जावद विकासखंड के दो क्लस्टर में प्रतिदिन दो घंटे का ऑनलाइन एवं ऑफलाइन प्रशिक्षण देकर जापानी भाषा का कोर्स कराया जाएगा। इस कोर्स के बाद विद्यार्थियों को स्नातक के लिए जापान जाने का अवसर भी प्राप्त होगा, जहां ये विद्यार्थी स्नातक करने के साथ ही रोजगार भी प्राप्त करेंगे। और याद रहे, प्रोजेक्ट मिराई इन्फोसिस स्प्रिंग बोर्ड एवं निर्माण संगठन के सहयोग से जावद क्षेत्र में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में लागू किया गया। प्रोजेक्ट मिराई का उद्देश्य नीमच जिले के इच्छुक छात्रों को जापानी भाषा में प्रशिक्षण देकर उन्हें जापान में स्नातक की पढ़ाई करने के लिए प्रोत्साहन कर इंडो जापान उद्यमियों का पोषण करना है। तो ये याद रखिएगा इसमें। अगली खबर है, 7 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने इंदौर में स्वर कोकिला लता मंगेशकर के नाम पर संगीत अकादमी और संग्रहालय के साथ ही उनकी मूर्ति स्थापित करने की घोषणा की है। और इस अकादमी बच्चों को संगीत की शिक्षा प्रदान की जाएगी और जबकि संग्रहालय में उनके सभी गानों के संग्रहित किए जाएंगे। वहीं उनकी जयंती पर लता मंगेशकर पुरस्कार भी प्रदान किया जाएगा। और आप सभी जानते हैं कि लता मंगेशकर का जन्म मध्य प्रदेश के इंदौर में 28 सितंबर सितंबर उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था। कोविड से जुड़ी जटिलताओं के, के कारण 6 फरवरी 2022 को मुंबई के ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल में इनकी डेथ हो गई थी। संगीत के क्षेत्र में इनकी उपलब्धियों को देखते हुए उन्नीस सौ उनहत्तर में पद्म भूषण दिया गया था। उन्नीस सौ निन्यानवे में पद्म विभूषण दिया गया था। दो हज़ार एक में भारत का सर्वोच्च नागरिक सम्मान भारत रत्न दिया गया था। ये सभी पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन में शुरू हुए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर है 8 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के नगरीय विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने बताया कि स्थानीय लोगों की मांग पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान के निर्देशानुसार राज्य शासन द्वारा चार नई नगर परिषदों का गठन किया गया है। इसमें आप देखते हैं कि अनूपपुर जिले में नगर परिषद बरगवा अमलाई, सिंगरौली जिले में सरई और बरगवा और सागर जिले में आप देखें करा करापुर नगर परिषद का गठन किया गया है और सागर जिले की नगर पालिका परिषद गढ़ाकोटा की सीमा में वृद्धि की गई है और इसमें ग्राम पंचायत मगरधा के अनगरीय क्षेत्र में मग मगरधा एवं ग्राम मगरधा ग्राम पंचायत बेलई के ग्राम भोरदहार और मजगुआ ग्राम पंचायत संजरा के गांव रनगुआ ग्राम पंचायत बसारी के गांव ग्राम बसारी और ग्राम पंचायत बरखेरा गौतम के ग्राम हिनौता को शामिल किया गया है इसमें। ठीक है, अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। अगली खबर आप देखेंगे 9 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में हुई मंत्रिपरिषद की बैठक में प्रदेश में दो नवीन औद्योगिक पार्क विकसित किए जाने की की महत्वपूर्ण निर्णय लिया गया है। और जब इस तरह का कोई महत्वपूर्ण बैठक होगी तो उसमें निर्णय ही लिए जाएंगे। बैठक में खनिजों के अवैध उत्खनन, परिवहन और भंडार पर भंडारण पर प्रभावी नियंत्रण के संबंध में अनुमोदन प्रदान किया गया है। खनिजों के अवैध उत्खनन, परिवहन तथा भंडारण के संबंध में मध्य प्रदेश गौण खनन नियम उन्नीस सौ छियानवे के नियम तिरपन और मध्य प्रदेश रेत खनन, परिवहन, भंडारण तथा व्यापार नियम दो हज़ार उन्नीस के नियम बीस को इन नियमों से निरसित किया गया है। और मध्य प्रदेश खनिज अवैध खन, अवैध खनन, परिवहन तथा भंडारण का निवारण नियम दो हज़ार छह को पूर्णतः निरसित करते हुए नवीन प्रस्तावित मध्य प्रदेश खनिज अवैध खनन, परिवहन, भंडारण का निवारण नियम दो हज़ार इक्कीस को अनुमोदन किया गया है। इसके अतिरिक्त मध्य प्रदेश खनिज अवैध खनन, परिवहन तथा भंडारण का निवारण नियम दो हज़ार इक्कीस में अन्य तकनीकी सुधार किए गए हैं और इन सुधारों से प्रदेश में अवैध खनन और परिवहन तथा भंडारण पर प्रभावी नियंत्रण हो सकेगा और उपरोक्त नियमों में एक जायद एक जाई प्रावधान होने से प्रकरणों के निराकरण में पारदर्शिता एवं सुगमता भी हो सकेगी। और मंत्रिपरिषद द्वारा अटल नवीकर नवीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन अमृत 2.0 योजना के अंतर्गत प्रदेश के समस्त 412, 407 नगरीय निकाय और तीन कितना इसमें पांच छावनी परिषद नगरीय निकायों को शामिल करने का निर्णय किया गया है। मंत्रिपरिषद ने ओंकारेश्वर में आचार्य शंकर की 108 फीट ऊंची बहुधातु प्रतिमा, शंकर संग्रहालय और आचार्य शंकर अंतर्राष्ट्रीय अद्वैत विद्या वेदांत संस्थान की अधोसंरचना के निर्माण की परियोजना लागत राशि दो हज़ार एक सौ इकतालीस दशमलव पचासी करोड़ रुपए की सैद्धांतिक स्वीकृति प्रदान की है। और मंत्रिपरिषद की बैठक में बांध सुदृढ़ीकरण और उन्नयन परियोजना के चरण टू के लिए पाँच सौ इक्यावन दशमलव बीस करोड़ रुपए की प्रशासकीय स्वीकृति प्रदान की है। इस परियोजना के अंतर्गत प्रदेश के 27 बांधों का सुदृढ़ीकरण और उन्नयन कार्य किया जाएगा। परियोजना का वित्त पोषण भारत सरकार द्वारा विश्व बैंक की सहायता से डिप टू हेतु सत्तर तीस विश्व बैंक और राज्य सरकार के अनुपात में किया जाएगा। वर्ल्ड बैंक की बात हो रही है और वर्ल्ड बैंक इस तरह के देखिए जो भी संगठन है इनके बारे में आप लोग जरूर याद रखा करिएगा, क्योंकि इनसे क्वेश्चंस आपकी परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे आप देखिए वर्ल्ड बैंक हो, डब्ल्यू टी ओ हो, डब्ल्यू एच ओ हो। अब देखिए इसकी जुलाई 1944 में स्थापना हुई थी, वॉशिंगटन डीसी यूएसए में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। अंतर्राष्ट्रीय वित्तीय संस्थान है। मंत्रिपरिषद ने प्रदेश में दो नवीन औद्योगिक पार्क भोपाल, बगरौदा, गोकला कुंडी और सीहोर बड़िया खेड़ी में उनसठ करोड़ नवासी लाख रुपए की लागत से विकसित किए जाने का निर्णय लिया है। मंत्रिपरिषद ने चार नवीन निजी विश्वविद्यालय, प्रेस्टीज विश्वविद्यालय इंदौर, टाइम्स विश्वविद्यालय भोपाल, डॉक्टर प्रीति ग्लोबल विश्वविद्यालय विश्वविद्यालय शिवपुरी, एल एन सी टी विद्यापीठ विश्वविद्यालय इंदौर की स्थापना प्रस्तावित अध्यादेश के माध्यम से किए जाने के संबंध में प्रस्तुत संशोधन अध्यादेश 2022 को प्रभावशील करने के विभागीय प्रस्ताव को अनुमोदित किया है और अध्यादेश जारी करने के लिए अनुषांगिक विधिक कार्रवाई करने हेतु उच्च शिक्षा विभाग को अधिकृत किया गया है इसमें। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। ये आप देखेंगे कब की खबर है, 9 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश सहकारिता एवं लोक सेवा प्रबंधन मंत्री डॉक्टर अरविंद सिंह भदौरिया ने मंत्रालय में राष्ट्रीय सहकारी विकास निगम और सहकारिता विभाग के संयुक्त तत्वाधान में राज्य में उत्कृष्ट कार्य करने वाली सहकारी समितियों को क्षेत्रीय उत्कृष्टता एवं मेरिट पुरस्कार 2021 प्रदान किए हैं। और विभिन्न क्षेत्रों में सहकारी विकास कार्यक्रमों को बढ़ावा देने के लिए इन क्षेत्रों में उत्कृष्ट कार्य करने वाली सहकारी संस्थाओं को पुरस्कृत किया गया है। और सर्वश्रेष्ठ प्राथमिक कृषि साख सहकारी समिति का प्रथम पुरस्कार आदिम जाति सेवा सहकारी संस्था मर्यादित गौ गवान जिला खरगोन को दिया गया है। द्वितीय पुरस्कार सेवा सहकारी समिति मर्यादित जाम जामसावली जिला छिंदवाड़ा को दिया गया है। और सर्वश्रेष्ठ प्राथमिक समिति कैडेट में प्रथम पुरस्कार सदगुरु साख सहकारी संस्था मर्यादित जिला धार धार को दिया गया है। और द्वितीय पुरस्कार गुजराती राम माली समाज नव युवक शाखा सहकारी संस्था मर्यादित नौ गांव जिला धार को दिया गया है। और सर्वश्रेष्ठ प्राथमिक समिति प्रसंस्करण के क्षेत्र में प्राथमिक वनोपज सहकारी समिति मर्यादित रेहटी जिला सीहोर को और सर्वश्रेष्ठ महिला सहकारी समिति महिला में इंदौर जिले की सौसरी महिला साख सहकारी संस्था मर्यादित को प्रथम पुरस्कार दिया गया है। चलिए पुरस्कारों के बारे में याद रखिएगा, इनसे भी क्वेश्चंस पूछ लेता है। अगले आगे बढ़ते हैं हम लोग। 10 फरवरी 2022 को शिक्षा मंत्रालय भारत सरकार के राष्ट्रीय शैक्षणिक शैक्षिक योजना एवं प्रशासन संस्थान नीपा ने नई दिल्ली द्वारा शैक्षणिक प्रशासन में नवाचार के लिए मध्य प्रदेश के शिक्षा विभाग के छह अधिकारियों को राष्ट्रीय अवार्ड से पुरस्कृत किया है। नीपा ने इस सम्मान के लिए मध्य प्रदेश से सर्व शिक्षा अभियान के तत्कालीन डीजी डीसी डीपीसी गोपाल सिंह बघेल सिवनी, तत्कालीन डीपीसी आर एस तिवारी हरदा और तत्कालीन DPC Kamal Kumar Nagar Rajgarh, Shoaib Khan B R C C Mandsaur, Ramanuj Sharma BEO B R C C Alirajpur और प्रेमी चंद उपाध्याय B R C C Mandla का चयन किया गया है। और इन सभी अधिकारियों को नई दिल्ली में आयोजित वर्चुअल सम्मान समारोह में सम्मिलित हुए और केंद्रीय शिक्षा राज्य मंत्री सुभाष सरकार ने डिजिटल प्रशस्ति पत्र प्रदान किए हैं इसमें, ठीक है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। ये आप देखेंगे कि आप देखेंगे कि कब की बात है। 10 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के ग्वालियर में स्थित जीवाजीराव विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर अविनाश तिवारी को कुल सचिव डॉक्टर सुशील मंडवरिया ने विश्वविद्यालय में पहला बेबी फीडिंग सेंटर दुलार का शुभारंभ किया है और जीवाजी विश्वविद्यालय यह अनूठी शुरुआत करने वाला प्रदेश का पहला विश्वविद्यालय बन गया है। और कुलपति प्रोफेसर अविनाश तिवारी ने परीक्षा के दौरान आने वाली मां और बच्चे की संवेदनाओं को समझकर इस फीडिंग सेंटर को परीक्षा भवन में ही बनाने का निर्देश दिया है और इस फीडिंग सेंटर का नाम दुलार रखा गया है। क्या? दुलार रखा गया है। अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखेंगे 10 फरवरी 2022 की घटना है। इस दिन क्या हुआ? भोपाल में मध्य प्रदेश निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग और विद्या भारती उच्च शिक्षा संस्थान के संयुक्त तत्वाधान में institutional development plan for higher educational institution पर एक दिवसीय कार्यशाला का आयोजन मध्य प्रदेश निजी विश्वविद्यालय विनियामक आयोग ने किया है। और इस कार्यशाला में तीन तकनीकी सत्र हुए हैं। पहले सत्र में उच्च शिक्षा संस्थानों के लिए संस्थागत विकास योजना की अवधारणा और आवश्यकता पर चर्चा हुई। दूसरा सत्र संस्थान परिसर डिजाइन और स्पेस प्लानिंग पर आधारित रहा है। दूसरा तीसरा सत्र एक आदर्श आईडीपी की अनियमितताओं पर चर्चा हुई है। और इस अवसर पर विश्वविद्यालय अनुदान आयोग के सचिव रजनीश जैन ने कहा है कि संस्थागत विकास योजना शैक्षणिक गुणवत्ता और उत्कृष्टता के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण और आवश्यक है। यह आईडीपी शिक्षा का विजन डॉक्यूमेंट है। और विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने संस्थागत विकास योजना की रूपरेखा तैयार की है और इससे शिक्षा संस्थान अपने लक्ष्यों और बुनियादी ढांचे को बेहतर बना सकते हैं। और आईडीपी उच्च शिक्षा की सकल नामांकन दर को बढ़ाने में भी भाग मददगार साबित होगी। और संस्थागत विकास योजना का मूल उद्देश्य शिक्षा संस्थानों की गुणवत्ता और बुनियादी ढांचे को बेहतर बनाकर विद्यार्थियों को एक सफल नागरिक भी बनाना है। और राष्ट्रीय शिक्षा नीति में प्रत्येक शैक्षणिक संस्थान को संस्थागत विकास योजना तैयार करना अनिवार्य होगा। और याद रहे, उच्च शिक्षा संस्थानों के लिए संस्थागत विकास योजना में देश में पहली बार इस तरह की कार्यशाला आयोजित की गई है। क्या की गई है? आयोजित की गई है। चलिए अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश के बड़वानी जिले के सेंधवा विकासखंड की वरला तहसील के जंगल में डायनासोर के अंडों से संबंधित जीवाश्म मिले हैं। ये बड़वानी जिले की सेंधवा विकासखंड है। बड़वानी के जंगल में मिली 10 अंडा कार चट्टानों की जांच के पश्चात पुरातत्वविद डॉक्टर डीपी पांडे ने बताया कि ये डायनासोर के अंडे हैं जो 60 लाख से एक वर्ष एक करोड़ वर्ष पुराने हो सकते हैं। और अंडों अंडों में सबसे बड़े अंडे का वजन करीब 40 किलोग्राम है, समझ रहे हैं, जबकि अन्य करीब 25 किलो तक के हैं और इनमें से तीन अन्नों को इंदौर स्थित संग्रहालय में रखा जाएगा। और धार जिले में 2007 में भी डायनासोर के जीवाश्म मिले थे और जिन्हें मांडू में बने फॉसिल पार्क में रखा गया है। और घुघुआ जीवाश्म उद्यान मध्य प्रदेश के डिंडोरी जिले में शाहपुरा के पास स्थित एक राष्ट्रीय उद्यान जिसमें 18 जीव वैज्ञानिक कुलों के 31 वंशों के पौधों के जीवाश्म फॉसिल मिले मिले हैं यहाँ। अगली खबर की तरफ चलते हैं। इसमें क्या कहा गया है? तेरह February 2022 को मध्य प्रदेश संस्कृति पर्यटन और अध्यात्म मंत्री उषा ठाकुर ने भारत भवन की चालीसवीं वर्षगांठ पर विविध कला समारोह का शुभारंभ किया है। और मंत्री ने भारत भवन मुक्ता मुक्ताकाश मंच पर राष्ट्रीय कालिदास सम्मान और राज्य शिखर सम्मान के लिए विभिन्न श्रेणियों में कलाकारों, साहित्यकारों और रंगकर्मियों को सम्मानित किया है। और साथ ही पद्मश्री के लिए चयनित दुर्गाबाई व्यायाम के चित्रों, रेखांकन कला प्रदर्शनी सुरेखा और प्रतिष्ठित कलाकारों की कृतियों की प्रदर्शनी का भी शुभारंभ किया है। रोपण कल कलाओं के लिए राष्ट्रीय कालिदास सम्मान गुजरात के ज्योति भट्टे को वर्ष 2017 के लिए और नई दिल्ली की इकरा चौधरी को 2018 के लिए, नई दिल्ली के परमजीत सिंह को 2019 के लिए और बड़ौदा के ध्रुव मिस्त्री को 2020 के लिए दिया गया है। और रंगकर्म के लिए राष्ट्रीय कालिदास सम्मान लखनऊ के डॉक्टर अनिल रस्तोगी को 2019 के लिए, मुंबई के वावन केंद्र को आप देखें 2020 के लिए दिया गया है। और 2019-20 के लिए विभिन्न विषयों में निम्नलिखित विषयों व्यक्तियों को राज्य शिखर पुरस्कार दिया गया है। इसमें आप देखते हैं कि हिंदी साहित्य में शैवाल सत्यार्थी को ग्वालियर के हैं, ये 2019 के लिए दिया गया है। हरि जोशी को 2020 के लिए दिया गया है, भोपाल के हैं। उर्दू साहित्य में नईम कोसगर भोपाल को दिया गया 2019 के लिए, 2020 के लिए देवी शरण को दिया गया है, भोपाल के है। संस्कृत साहित्य में डॉक्टर रामेश्वर प्रसाद गुप्ता दतिया को दिया गया 2019 के लिए, 2020 के लिए प्रोफेसर रहीस बिहारी द्विवेदी को जबलपुर के हैं दिया गया। शास्त्रीय संगीत में 2019 में दिया गया डॉक्टर पंडित प्रभा शंकर प्रभाकर लक्ष्मण गोहदकर को ग्वालियर के हैं और 2020 के लिए पंडित सज्जन लाल ब्रह्मा भट्टे को भोपाल के हैं। रोमपरकर कला के लिए दिया गया है 2019 में देवीलाल पाटीदार भोपाल के हैं। मनीष पुष्कले नई दिल्ली को 2020 के लिए दिया गया है। नाटक में आप देखें वैशाली गुप्ता 2019 के लिए दिया गया भोपाल के हैं और 2020 के लिए केजी द्विवेदी है भोपाल के हैं। जनजातीय लोक लोक एवं जनजातीय एवं लोक कला के लिए अग्रेस कैर के केटा को दिया गया है भोपाल के हैं 2019 के लिए। पूर्णिमा चतुर्वेदी को 2020 के लिए दिया गया है। दर्लभ दर्लभ बाधन वाद्य वादन बाबूलाल भोला को सागर के हैं 2019 के लिए। डॉक्टर वर्षा अग्रवाल को उज्जैन के हैं 2020 के लिए दिया गया है। इस सप्ताह इस समारोह के पहले दिन संतोष संत के निर्देशन में स्वर वेणु गुरुकुल इंदौर के कलाकारों ने बांसुरी सप्तक की मधुर संगीतमय प्रस्तुति दी है। इस पांच दिवसीय समारोह में तेरह February से सत्रह February 2022 तक बहुकला केंद्र भारत भवन में सुगम संगीत, आकर्षक नृत्य, स्लाइड शो, नृत्य नाटिका और कविता पाठ जैसे सांस्कृतिक गतिविधियां भी होंगी।
ये आप देखिए अगली खबर है हमारे सामने, 12 February कब की? 12 February 2022 को केंद्रीय मंत्री अश्विनी वैष्णव ने दिल्ली से वर्चुअल माध्यम से मध्य प्रदेश को कई ट्रेनों की सौगात दी है। साथ ही रानी कमलावती स्टेशन से राज्य के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने इन ट्रेनों को हरी झंडी दिखाकर रवाना किया है। पहले जो हबीबगंज था ना रेलवे स्टेशन, अब उसे रानी कमलावती के नाम से आप लोग जानते हैं। नई संचालित ट्रेनों में भोपाल के रानी कमलावती रेलवे स्टेशन से ट्रेन नंबर जीरो दो पंचानवे रानी कमलावती रीवा ट्रेन नंबर आप देखें जीरो दो एक सौ छियानवे रीवा रानी कमलावती साप्ताहिक सुपरफास्ट ट्रेन और ट्रेन नंबर जीरो पाँच सात सौ तेरह जबलपुर नैनपुर पैसेंजर ट्रेन शामिल है। इन ट्रेनों के संचालन से मध्य प्रदेश के बिंद और महाकौशल क्षेत्र के लोगों को लाभ मिलेगा। और रीवा रानी कमलावती साप्ताहिक superfast train Kamlavati railway station से रीवा तक नौ स्टेशनों को कवर करेगी। और इन नई ट्रेनों सेवाओं को आरंभ करने से सतना, मेहर, कटनी, मुड़वारा, दमोह, सागर, बीना, विदिशा क्षेत्रों का उत्तरोत्तर विकास होगा और इन क्षेत्रों की जनता, विद्यार्थी, व्यापार और पर्यटन को लाभ मिलेगा। वहीं यात्रियों को सुगम रेल यात्रा के लिए जबलपुर नैनपुर पैसेंजर ट्रेन को बहाल किया गया है और जबलपुर नैनपुर पैसेंजर ट्रेन कुल 19 स्टेशनों को कवर करेगी। आगे चलते हैं हम लोग, ये आप देखेंगे अगली खबर है तेरह February 2022 को विश्व रेडियो दिवस मनाया जाता है ना, तेरह February को। विश्व रेडियो दिवस पर विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर के जी सुरेश ने बताया कि माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रकारिता एवं संचार विश्वविद्यालय भोपाल के बिशनखेड़ी इस नवनिर्मित परिसर में केंद्र सरकार के सूचना प्रसारण मंत्रालय ने सामुदायिक रेडियो करमवीर की स्थापना के लिए नियमित नीति पत्र प्रदान किया है। और विश्वविद्यालय की ओर से सामुदायिक रेडियो स्टेशन के लिए आवश्यक प्रक्रिया तेज कर दी गई है। और सामुदायिक रेडियो आंदोलन भारत में उन्नीस सौ पंचानवे के समय शुरू हुआ, जब सुप्रीम कोर्ट ने वायु तरंगों को सार्वजनिक संपत्ति घोषित किया था। और प्रत्येक सामुदायिक रेडियो स्टेशन अपनी अपने समुदाय की भाषाओं को प्राथमिकता देती है। जो भाषा आम टीवी टीवी चैनलों अथवा अखबारों में नहीं मिलती, वह सामुदायिक रेलवे रेडियो स्टेशन में मिलती है, आपको देखने को मिल जाएगी। और आप देखें एक सामुदायिक रेडियो स्टेशन अपना प्रसारण 15 किलोमीटर के रेडियो रेडियस में कर सकता है। विश्व रेडियो दिवस 2022 की थीम रखी गई रेडियो और विश्वास। और 3 नवंबर 2011 को यूनेस्को के छत्तीसवें सत्र ने विश्व रेडियो दिवस 13 February को मनाने की घोषणा की थी, क्योंकि 13 February 1946 को संयुक्त राष्ट्र संघ ने यूएन रेडियो की स्थापना की थी। और यूएन की अगर हम लोग बात करें तो संयुक्त राष्ट्र की बात हो रही है, यूनाइटेड नेशंस की बात हो रही है। 24 अक्टूबर 1945 में इसकी स्थापना हुई थी यूनेस्को, और न्यूयॉर्क यूएसए में इसका हेडक्वार्टर देखने को मिली यू, यू का, किसका, यूएन का। यूनेस्को की बात करें तो the United Nations Educational Scientific and Cultural Organization की बात हो रही है। इसकी स्थापना 16 नवंबर 1945 में हुई थी, पेरिस फ्रांस में इसका हेडक्वार्टर आपको देखने को मिल जाएगा। चलिए, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 14 February 2022 को मध्य प्रदेश के पूर्व क्षेत्र विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड से सेवानिवृत्त होने वाले अधिकारियों और कर्मचारियों को पेंशन से संबंधित जानकारी सर्व संबंधित को को एक ही पटल पर उपलब्ध कराने उसकी समीक्षा व्यवस्था के उद्देश्य से पेंशन मैनेजमेंट सिस्टम लागू किया गया है। और इसमें आप देखिए पेमेंट मैनेजमेंट सिस्टम लागू होने से अब पेंशन प्रकरणों से संबंधित जानकारी प्राप्त करने के लिए अधिकारी एवं कर्मचारियों को कार्यालय के चक्कर नहीं लगाने पड़ेंगे और कंपनी द्वारा पेंशन निर्धारण की प्रक्रिया को सरल, पारदर्शी और ऑटोमेटिक बनाया गया है। कंपनी से सेवानिवृत्त होने जा रहे अधिकारी एवं कर्मचारियों के आवेदन प्रस्तुत करने से लेकर पेंशन आदेश, पीओ, पेंशन भुगतान आदेश और जारी होने की तक की जानकारी पोर्टल पर उपलब्ध रहेगी। और इस प्रणाली में प्रस्तुत किए गए आवेदनों, आवेदन के अनुमोदन और आदेश जारी होने की सूचना संबंधित पेंशनों को एसएमएस के माध्यम से भेजी जाएगी। और पेंशन मैनेजमेंट सिस्टम के लिए अलग से portal P M S dot M P E Z dot C O dot in बनाया गया है। इस पर लॉगिन करके पेंशन प्रकरण से संबंधित संपूर्ण जानकारी आसानी से प्राप्त की जा सकेगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं हम लोग। हाल ही में बेंगलोर में आयोजित आईपीएल 2022 के 15वें सीजन की मेगा ऑक्शन में मध्य प्रदेश के सिवनी जिले के गोपालगंज गांव निवासी ऑलराउंडर क्रिकेट खिलाड़ी मोहम्मद अरशद खान आईपीएल की मुंबई इंडियंस के टीम का हिस्सा बन गए थे। ये 2008 में आईपीएल शुरू हुआ था। मुंबई इंडियंस ने मोहम्मद अरशद खान को बेस प्राइस 20 लाख रुपए में अपनी टीम में शामिल किया है। इसी बार अरशद खान मध्य प्रदेश की रणजी ट्रॉफी में शामिल हुए थे टीम में। उन्होंने जिला स्तर पर क्रिकेट खेलने की शुरुआत 2006 में की थी। 2012 में वो मध्य प्रदेश के अंडर 16 टीम का हिस्सा बने थे। इसके बाद 2015 में अंडर उन्नीस टीम में शामिल हुए थे। 2017-18 में वह अंडर 23 टीम का हिस्सा बने थे। अरशद ने 2020 में बीसीसीआई द्वारा आयोजित अंडर 23 बीके नायडू स्पर्धा में 10 मैचों में आप देखें 36 विकेट लिए थे और 400 रन बनाए थे। इसके अलावा उन्होंने 2020 में ही विजय हजारे ट्रॉफी व सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी में भी अच्छा प्रदर्शन इन्होंने किया था। क्या किया था? अच्छा प्रदर्शन किया था। अगली खबर है, हाल ही में मध्य प्रदेश के इंदौर में स्थित भारतीय प्रौद्योगिकी संस्थान को हाई इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी ट्रांजिस्टर के लिए पेटेंट प्राप्त हुआ है। और इसमें आप देखिए हाई इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी ट्रांजिस्टर सामान्यतः एक ऑफ उपकरण है जो 4 एम्पियर तक की विद्युत धारा को परिवर्तित कर सकता है और साढ़े छह सौ वोल्ट पर संचालित हो सकता है। और आप देखें हाई इलेक्ट्रॉन मोबिलिटी ट्रांजिस्टर को एकीकृत सर्किल में सर्किट में डिजिटल ऑन ऑफ स्विच के रूप में उपयोग किया जाता है। H E M T transistor सामान्य ट्रांजिस्टर की तुलना में मिलीमीटर तरंग आवृत्तियों तक ही की उच्च आवृत्तियों पर काम करने में सक्षम होते हैं। इसके निम्नलिखित लाभ होंगे। फाइव जी सिक्स जी तकनीक से संबंधित उपकरणों में, आधुनिक इलेक्ट्रॉनिक उपकरणों के तैयार करने में, कम क्षमता वाले एम्पी एम्पलीफायरों और रक्षा उद्योग में, उच्च आवृत्ति वाले उत्पादों जैसे cellphone, satellite, television receiver, voltage converters और रडार उपकरण में भी इसका उपयोग हो सकेगा। चलिए अगली खबर की तरफ चलते हैं। ये आप देखेंगे कि 5 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के नगर विकास एवं आवास मंत्री भूपेंद्र सिंह ने रजिस्ट्रेशन के लिए ऑनलाइन पोर्टल का शुभारंभ किया है। और इस ऑनलाइन पोर्टल के माध्यम से कॉलोनाइजर्स अब एक ही रजिस्ट्रेशन पर पूरे प्रदेश में निर्माण कार्य कर सकेंगे। कॉलोनाइजर्स को अलग अलग नगरीय निकायों में रजिस्ट्रेशन कराने की से निजात मिलेगी। साथ ही 30 दिन की समय सीमा में संबंधित प्रमाण पत्र जारी किए जाएंगे। नगरीय विकास एवं आवास मंत्री ने बताया कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन से प्रक्रिया सरल होगी और प्रदेश के विकास में तेजी आएगी। और याद रहे, राज्य सरकार ने मध्य प्रदेश नगर पालिका कॉलोनी विकास निगम 2021 द्वारा अवैध कॉलोनियों के नियमितीकरण का के भी प्रावधान किए हैं।
और आवेदन की सुविधा ई नगर पालिका portal, MP urban website, e service portal पर उपलब्ध रहेगी। और इसमें रजिस्ट्रीकरण शुल्क का ऑनलाइन भुगतान, आवेदन की स्थिति ट्रैक करने, ऑनलाइन दस्तावेज अपलोड करने, ऑनलाइन अनुमोदन प्रक्रिया, डिजिटल रूप से हस्ताक्षरित प्रमाण पत्र और एसएमएस और व्हाट्सएप के जरिए आवेदक को सूचना, व्हाट्सएप के जरिए सर्टिफिकेट प्रदान किए जाने की सुविधा और संचालनालय के लिए मॉनिटरिंग के उद्देश्य से विभिन्न रिपोर्ट्स की सुविधा रहेगी। और कॉलोनाइजर के नए एकीकृत रजिस्ट्रीकरण तथा अब संचालनालय स्तर पर ऑनलाइन किए जाएंगे, जो सभी नगर निकायों के लिए मान्य होंगे। अब देखिए डिजिटल इंडिया की बात हो रही तो इतना सब तो होना ही बनता ही है। अगली खबर है आपकी, हाल ही में राष्ट्रीय नदी जोड़ो नीति के तहत केन बेतवा लिंक परियोजना उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश में देखने को मिलेगी को लागू करने के लिए केंद्र सरकार द्वारा एक संचालन समिति एवं केंद्र केन बेतवा लिंक परियोजना प्राधिकरण का गठन किया गया है। और इस 20 सदस्य सदस्यीय समिति की अध्यक्षता जल शक्ति मंत्रालय के सचिव द्वारा की जाएगी और राष्ट्रीय जल विकास प्राधिकरण के मुख्य अभियंता इसके सदस्य सचिव होंगे। और आप देखते हैं कि संचालन समिति समझौता ज्ञापन के प्रावधान का अनुपालन सुनिश्चित करेगी और के बी एल पी ए के लिए मौलिक प्रशासनिक नीतियों, उपनियमों और मानदंडों को मंजूरी देगी और अपने वार्षिक बजट, वित्तीय विवरणों को मंजूरी देने और जांच के अलावा अपने दायित्वों एवं ऋण संबंधी प्रस्ताव पर निर्णय लेगी। और सरकार द्वारा जारी अधिसूचना के अनुसार केन बेतवा लिंक परियोजना प्राधिकरण दोधन बांध बिजली घर, केन बेतवा लिंक जल वाहक नहर, सुरंग, लोअर परियोजना, कोठा बैराज और बिना बिना कॉम्प्लेक्स बहुउद्देशीय परियोजनाओं के निष्पादन के लिए जिम्मेदार है। और के बी एल पी ए का नेतृत्व भारत सरकार के अतिरिक्त सचिव के अतिरिक्त सचिव के स्तर के एक मुख्य कार्यकारी अधिकारी द्वारा किया जाएगा। और केन बेतवा लिंक परियोजना में मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश के तेरह जिले आपको देखने को मिलते हैं। और इसमें मध्य प्रदेश के आप देखेंगे जिले पन्ना, टीकमगढ़, छतरपुर, सागर, दमोह, दतिया, विदिशा, शिवपुरी, रायसेन और आप देखते हैं निवाड़ी भी आपका उसी में पड़ता है। उत्तर प्रदेश के बांदा, महोबा, झांसी और ललितपुर जिले शामिल हैं। और इस पूरी योजना से इन सभी जिलों को करीब 10 लाख हेक्टेयर जमीन पर सिंचाई हो सकेगी और बासठ लाख लोगों को पीने का साफ पानी भी मिल सकेगा। इस प्रोजेक्ट के तहत 103 मेगावाट हाइड्रो पावर और 27 मेगावाट की क्षमता वाली सोलर प्लांट भी बनाया जाएगा। तो एक से ज़्यादा उद्देश्य होते हैं ना, उसे बहुउद्देशीय कहते हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 16 फरवरी 2022 को संत रविदास जयंती के अवसर पर मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने भोपाल में बनने वाले ग्लोबल स्किल पार्क का नाम संत शिरोमणि रविदास जी महाराज के नाम पर रखने की घोषणा की है और इस अवसर पर उन्होंने कई कार्यक्रमों और योजनाओं की भी घोषणा की है। भोपाल में स्थापित होने वाले ग्लोबल स्किल पार्क में युवा विभिन्न विधाओं में प्रशिक्षण प्राप्त कर आत्मनिर्भर हो सकेंगे। मुख्यमंत्री ने युवाओं को रोजगार देने के लिए संत रविदास स्व रोजगार योजना और डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना, मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति विशेष परियोजना और वित्त पोषण योजना आरंभ करने की घोषणा की है।
और मध्य प्रदेश के प्रत्येक जिले में के अनुसूचित जाति बहुल क्षेत्रों में संत रविदास सामुदायिक भवनों का निर्माण किया जाएगा और इससे सार्वजनिक कार्यक्रम व्यवस्थित हो सकेंगे। और याद रहे, मध्य प्रदेश के प्रत्येक ग्राम पंचायत, जनपद पंचायत, जिला मुख्यालय पर संत रविदास जयंती का कार्यक्रम आयोजित किया गया है। और संत रविदास रैदास का जन्म काशी में माघ पूर्णिमा को हुआ था, इसलिए प्रतिवर्ष माघ महीने की पूर्णिमा को तिथि पर संत रविदास की जयंती मनाई जाती है। इनके पिता का नाम रग्गू और माता का नाम आप देखिए घुरबीनिया था, जबकि पत्नी का नाम लोना बताया जाता है। इनके माता पिता एक चर्मकार थे और जीविका के लिए अपने पृथक कार्य को अपनाने के बावजूद ये हमेशा भगवान की भक्ति में लीन रहे। कबीर के बाद रविदास संत रामानंद के शिष्यों में अत्यधिक प्रसिद्ध हुए। इनके पद्य सिखों के पवित्र ग्रंथ गुरु ग्रंथ साहिब में भी आप लोगों को देखने को मिलेंगे। और संत रविदास जी की वाणी सार गर्भित अनूठी और प्रभावशाली थी। उन्होंने श्रम के महत्व, समानता, असहायों की सेवा के लिए जन जन को प्रेरित किया। मध्य प्रदेश के अनुसूचित जाति वर्ग के युवाओं को रोजगार के लिए विशेष पहल की गई और संत रविदास और रोजगार योजना में अनुसूचित जाति वर्ग के युवाओं को मैन्युफैक्चरिंग इकाई की स्थापना के लिए एक लाख से पचास लाख तक की ऋण सहायता प्रदान की जाएगी और परियोजना के लिए पाँच प्रतिशत की दर से ब्याज अनुदान भी दिया जाएगा। और इसी प्रकार सर्विस सेंटर सेक्टर और रियल रिटेल ट्रेड के लिए भी योजना में एक लाख से पच्चीस लाख तक का ऋण व्यवस्था होगी। योजना का संचालन मध्य प्रदेश राज्य सहकारी अनुसूचित जाति बैंक वित्त और विकास निगम के माध्यम से किया जाएगा। और मुख्यमंत्री ने बताया कि मुख्यमंत्री अनुसूचित जाति विशेष परियोजना वित्त पोषण योजना में अनुसूचित जाति वर्ग के युवाओं को स्वरोजगार, कौशल उन्नयन, संवर्धन और नवाचार के लिए दो करोड़ रुपए तक का अनुदान दिया जाएगा। और अनुसूचित जाति वर्ग के हितग्राहियों के पूर्व से स्थापित सूक्ष्म, लघु और मध्यम श्रेणी के उद्योगों को कम लागत के उपकरण या कार्यशील पूंजी के लिए एक लाख रुपए तक का ऋण उपलब्ध कराने के उद्देश्य से डॉक्टर भीमराव अंबेडकर आर्थिक कल्याण योजना आरंभ की जा रही है। और योजना का संचालन मध्य प्रदेश राज्य सहकारी अनुसूचित जाति वित्त एवं विकास निगम के माध्यम से किया जाएगा, तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हाल ही में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने MPPSC परीक्षा में पिछड़ा वर्ग 27% के आरक्षण पर रोक लगा दी है और इसी के कारण आपका रिजल्ट भी नहीं आ पा रहा है। हाईकोर्ट ने मध्य प्रदेश के सरकार और MPPSC को नोटिस जारी करते हुए ओबीसी को सत्ताईस सत्ताईस परसेंट की जगह चौबीस चौदह प्रतिशत आरक्षण देने के निर्देश दिए है। साथ ही सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी आरक्षण को देने पर स्पष्टीकरण भी मांगा है। और याचिका में कहा गया है कि ओबीसी वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण देने से कुल आरक्षण तिरसठ परसेंट हो जाता है, जो इंदिरा साहनी बाद में दिए गए आदेश का उल्लंघन है। इसमें आप देखते हैं पचास परसेंट से ज़्यादा आरक्षण की बात नहीं कही गई थी। और सामान्य वर्ग की छात्रा निहारिका त्रिपाठी ने मध्य प्रदेश हाईकोर्ट जबलपुर में सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के खिलाफ एक याचिका दायर की थी, जिसमें MPPSC द्वारा इकतीस दिसंबर 2021 को जारी परिणाम परीक्षा परिणाम को चुनौती दी गई थी। मध्य प्रदेश सरकार ने अगस्त 2021 में राज्य में पिछड़ा वर्ग के लिए विद्यार्थियों के चौदह प्रतिशत आरक्षण को बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत कर दिया था।
और सरकार द्वारा ओबीसी को चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण दिए जाने के खिलाफ दायर की गई याचिका पर मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने पिछड़ा वर्ग के विद्यार्थियों को चिकित्सा शिक्षा के क्षेत्र में पहले की तरह चौदह प्रतिशत आरक्षण जारी रखने के लिए मार्च 2019 में अंतरिम आदेश दिया था। और साथ ही हाईकोर्ट में MPPSC के द्वारा विभिन्न पदों की परीक्षा की चयन सूची में भी ओबीसी को चौदह प्रतिशत आरक्षण देने जाने का अंतरिम आदेश दिया था। इसके अतिरिक्त हाईकोर्ट ने चार अन्य याचिकाओं पर सुनवाई करते हुए सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण ओबीसी आरक्षण पर रोक लगा दी थी। और मध्य प्रदेश हाईकोर्ट ने ओबीसी आरक्षण के समर्थन में ईडब्ल्यूएस आरक्षण, न्यायिक सेवा में सत्ताईस प्रतिशत ओबीसी आरक्षण, एनएचएम भर्ती और महिला आरक्षण के संबंध में भी याचिकाएं दायर की गई थी। और इन सभी याचिकाओं पर हाईकोर्ट में सुनवाई चल रही है। इसके बावजूद मध्य प्रदेश सरकार ने इकतीस दिसंबर 2021 को MPPSC का परिणाम, परीक्षा परिणाम सत्ताईस प्रतिशत आरक्षण के साथ जारी कर दिया था। देख लीजिए, सब अबाल चल रहा है, राजनीति ज़्यादा हो रही है इस पर। हाल ही में मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जबलपुर खंडपीठ के मुख्य न्यायाधीश रवि कुमार मलीमथ ने छह नए जजों को पद एवं गोपनीयता की शपथ दिलाई है। और याद रहे, सुप्रीम कोर्ट कॉलेजियम ने राष्ट्रपति को मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में नौ छह नए जजों की नियुक्ति की सिफारिश की। इन नए जजों में तीन वरिष्ठ अधिवक्ता और तीन न्यायिक अधिकारी हैं। अधिवक्ता वर्ग में जबलपुर के वरिष्ठ अधिवक्ता मनिंदर सिंह मनिंदर सिंह बर्टी और ग्वालियर के अधिवक्ता डीडी बंसल और इंदौर के अधिवक्ता मिलिंद रमेश फड़के को हाईकोर्ट में जज बनाया गया है। वहीं न्यायिक अधिकारी वर्ग में उज्जैन के प्रधान जिला जज प्रकाश चंद्र गुप्ता, इंदौर के न्यायिक अधिकारी दिनेश कुमार पालीवाल पालीवाल और बालाघाट जिला जज अमरनाथ केसरवानी को हाईकोर्ट जज बनाया गया है। और याद रहे, मध्य प्रदेश हाईकोर्ट में जजों की स्वीकृति संख्या तिरपन है, लेकिन वर्तमान में उनतीस जज कार्यरत हैं और छह नए जजों की नियुक्ति के बाद एमपी हाईकोर्ट में कार्यरत जजों की संख्या बढ़कर पैंतीस हो गई है। और हाईकोर्ट में जजों की संख्या बढ़ने से मुकदमा के निराकरण में तेजी आएगी, ये भी आपको देखने को मिलेगी। ये आप देखेंगे अब आगे कि 18 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान की अध्यक्षता में मंत्रिपरिषद की बैठक हुई है, तो इसमें निर्णय कुछ लिए गए होंगे। मंत्रिपरिषद की बैठक में मंत्रिपरिषद ने प्रस्तावित नर्मदा एक्सप्रेसवे को मध्य प्रदेश में नर्मदा प्रगति पथ के रूप में स्वीकृति दी है। साथ ही प्रदेश में नर्मदा एक्सप्रेसवे एक रेखंड प्रस्ताव अनुसार विभिन्न खंडों में मार्ग की श्रेणी, चौड़ाई एवं प्रमुख क्षेत्रों को जोड़ने के लिए फीडर रूट्स के निर्माण के प्रस्ताव का अनुमोदन और भारत शासन से समन्वय कर स्वीकृति प्राप्त करने की लोक निर्माण विभाग को अधिकृत किए जाने की सैद्धांतिक स्वीकृति दी है। और इसके साथ ही नर्मदा नर्मदा प्रगति पथ पर औद्योगिक क्षेत्रों के विकास कार्यों के वित्त पोषण और निवेश प्रोत्साहन के उद्देश्य से कार्य योजना बनाकर क्रियान्वयन के लिए औद्योगिक नीति निवेश प्रोत्साहन विभाग को अधिकृत किए जाने का अनुमोदन किया है। और प्रस्तावित आप देखेंगे कि नर्मदा एक्सप्रेसवे के एक रेखन कबीर चबूतरा अमरकंटक से प्रारंभ होकर डिडोरी, जबलपुर, अब्दुल्लागंज, बुदनी, नसरुल्लागंज, सदलपुर, करनावद, इंदौर, धार, सरदारपुर, झाबुआ, मध्य प्रदेश, गुजरात सीमा तक प्रस्तावित है, जिसकी कुल लंबाई आप देखेंगे 906 किलोमीटर है। और मंत्रिपरिषद द्वारा मध्य प्रदेश सड़क विकास निगम के अंतर्गत पूर्ण निर्मित सत्रह मार्गों पर अनुबंधित एजेंसी के माध्यम से पांच वर्ष तक उपभोक्ता शुल्क के संग्रहण को स्वीकृति भी प्रदान की गई है।
और मंत्रिपरिषद द्वारा प्रदेश में स्टार्टअप को प्रोत्साहन करने के लिए एमपी स्टार्टअप नीति और कार्यान्वयन योजना 2022 सह प्रक्रिया और दिशा निर्देश का अनुमोदन किया गया है। नीति के अंतर्गत स्टार्टअप और इन इंक्यूबेटर्स को वित्तीय एवं गैर वित्तीय सुविधा एवं सहायता और फैसिलिटेशन का प्रावधान किया गया है। मंत्रिपरिषद ने उन्नीसवें एशियाई गेम्स 2022 चीन की तैयारी के लिए घुड़सवार फराज खान को जर्मनी में प्रशिक्षण हेतु भेजने के लिए अनुमानित व्यय राशि पचास लाख रुपए की स्वीकृति भी दी है। और मंत्रिपरिषद ने मध्य प्रदेश व्यवसायिक परीक्षा मंडल का नाम बदलकर मध्य प्रदेश कर्मचारी चयन बोर्ड करने के और इसमें संबंधित कार्य सामान्य सामान्य प्रशासन विभाग सौंपने की स्वीकृति भी दी है। तो ये भी याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। अगली खबर में आप देखेंगे अठारह फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश लोक स्वास्थ्य यांत्रिकी विभाग ने जल जीवन मिशन में प्रदेश के ग्रामीण क्षेत्रों की जल प्रदाय योजनाओं के लिए आईएसए की नियुक्ति हेतु चवालीस करोड़ पैंसठ लाख रुपए की स्वीकृति प्रदान की है। और जल जीवन मिशन की गाइडलाइन के अनुसार कार्यान्वयन सहायता एजेंसी का चयन किया जाता है। यह एजेंसी जल प्रदाय योजनाओं क्षेत्र में पेयजल, सामुदायिक प्रबंधन, जल गुणवत्ता, वर्षा जल संचयन, पुनर्भरण, जल संसाधन प्रबंधन, क्षमता निर्माण और जागरूकता सृजन, लोक स्वास्थ्य इंजीनियरिंग एवं जल के लिए अपनी सेवाएं देगी। मध्य प्रदेश की संपूर्ण ग्रामीण आबादी को नल कनेक्शन के माध्यम से जल उपलब्ध करवाने के लिए राष्ट्रीय जल जीवन मिशन में जल प्रदाय योजनाओं के कार्य किए जा रहे हैं। और जल जीवन मिशन में प्रदेश के तेरह जिलों क्रमशः भिंड, मुरैना, श्योपुर, सागर, दमोह, पन्ना, छतरपुर, टीकमगढ़, ग्वालियर, दतिया, गुना, अशोकनगर और शिवपुरी के दस हजार दो सौ इक्यावन गाँवों की जल प्रदाय योजनाओं के लिए आईएसए की नियुक्ति की गई है, जिन्हें इन्हीं जिलों की सेवाओं पर यह राशि व्यय भी किया की जा सकेगी। क्या की जा सकेगी? खर्च। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 20 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल की उपस्थिति में खजुराहो में मध्य प्रदेश पर्यटन बोर्ड के रिस्पॉन्सिबल टूरिज्म मिशन में पायलट प्रोजेक्ट क्लीन डेस्टिनेशन की लॉन्चिंग की गई है। इस परियोजना को संचालित करने के लिए पर्यटन बोर्ड और सहयोगी संस्था साहस के मध्य कर्णावती इंटरप्रेटेशन पर्यटेशन केंद्र मंडला में एमओयू पर हस्ताक्षर किए गए हैं। और पायलट प्रोजेक्ट के प्रथम चरण में पन्ना नेशनल पार्क के आसपास के तीस गांवों को क्लीन डेस्टिनेशन के रूप में विकसित किया जाएगा। इस परियोजना में ठोस अपशिष्ट प्रबंधन की दिशा में काम किया जाएगा और सामुदायिक जागरूकता, स्वच्छता, कचरा प्रबंधन से पर्यटन स्थलों और आसपास के गांव को क्लीन डेस्टिनेशन के रूप में विकसित किया जाएगा। इस अवसर पर जिला पर्यटन संस्कृति पुरातत्व परिषद पन्ना के कैलेंडर का भी विमोचन किया गया है, तो ये भी आप लोग याद रखेंगे। अगली खबर की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। ये आप देखिए 20 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के राज्यपाल मंगूभाई पटेल ने आज़ादी का अमृत महोत्सव के अवसर पर विश्व प्रसिद्ध पर्यटन स्थल खजुराहो के में अड़तालीसवां खजुराहो नृत्य समारोह 2022 का शुभारंभ किया है। इस समारोह का आयोजन 26 फरवरी तक किया जाएगा और ये आप देखते हैं छतरपुर जिले में पड़ता है खजुराहो।
चंदेल शासकों से जुड़ा हुआ। खजुराहो नृत्य समारोह की शुरुआत 1975 में मंदिर प्रांगण से हुई थी। आरंभ के दो तीन वर्षों तक बाद ही इसे मंदिर प्रांगण में करने की अनुमति नहीं मिली और जिसके परिणाम स्वरूप यह समारोह बाहर मैदान में किया जाने लगा। पिछले वर्ष संस्कृति विभाग की इस कार्यक्रम को मंदिर प्रांगण में कराने की कोशिश को सफलता मिली। इस वर्ष भी यह समारोह मंदिर प्रांगण में ही किया जा रहा है। समारोह में इस वर्ष महिलाओं के लिए सुरक्षित पर्यटन परियोजनाओं के बैनर तले पाँच किलोमीटर की दिल खेल के घूमो मैराथन भी हुई। इसका उद्देश्य हिंदुस्तान के दिल आप सेफ हैं, दिल में आप सेफ हैं के स्लोगन से पर्यटन स्थलों में महिलाओं में सुरक्षा की भावना उत्पन्न करना है। संस्कृति और पर्यटन मंत्री उषा ठाकुर ने घोषणा की कि मानव जीवन में नृत्य की महानता और उसके योगदान को देखते हुए खजुराहो में शास्त्रीय नृत्य संदर्भ का केंद्र स्थापित किया जाएगा। अड़तालीसवें खजुराहो नृत्य समारोह की प्रस्तुतियों का साक्षी बनने के लिए आठ देशों के राजदूत उच्चायुक्त सपरिवार समारोह में शामिल हुए। इनमें Korea, Argentina, Vietnam, Brunei, Finland, Malaysia, Thailand और लाओस के राजदूत और उच्चायुक्त शामिल है। समारोह में शास्त्रीय नृत्य के लिए सुन एना हजारीलाल को वर्ष दो हज़ार बीस उन्नीस बीस तथा शांता तथा शांता बीपी धनंजयन को दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए राष्ट्रीय कालिदास सम्मान प्रदान किया गया। उन्हें दो लाख रुपए की सम्मान राशि, सम्मान पट्टिका, शॉल और श्रीफल प्रदान किया गया। और साथ ही समारोह में राज्य रूपंकर कला पुरस्कार 2022 के लिए नाम प्रदान किए गए हैं। इसमें देव कृष्ण जटाशंकर जोशी पुरस्कार ये आप देखिए बदनावर की प्रिया सिसोदिया को मिला है। मुकुंद सखाराम भांड पुरस्कार ये स्वपन स्वपन तरफदार इंदौर को मिला है। सैयद हैदर रजा पुरस्कार दुर्गेश बिरथरे को मिला है जबलपुर के। दत्तात्रेय दामोदर देवलाली कर पुरस्कार ये नरेंद्र जाटव को मिले हैं अशोकनगर के। जगदीश स्वामीनाथन पुरस्कार संजय धवले को मिला है अशोकनगर के हैं। विष्णु चिंचालकर पुरस्कार मुनि शर्मा को मिला है ग्वालियर के हैं। नारायण श्रीधर बिंदे पुरस्कार अग्रेस केरकेटा को भोपाल के हैं। रघुनाथ कृष्णराव भट्ट के ये पुरस्कार इन्हें ऋतुराज श्रीवास्तव जबलपुर के हैं। राम मनोहर सिन्हा पुरस्कार ज्योति सिंह ये सागर के। और लक्ष्मी शंकर राजपूत पुरस्कार डॉक्टर सोनाली चौहान पीठवे देवास की हैं। इस सब नृत्य समारोह का आयोजन संस्कृति विभाग की उस्ताद अलाउद्दीन खान संगीत और कला अकादमी मध्य प्रदेश संस्कृति परिषद के मध्य मध्य प्रदेश टूरिज्म बोर्ड और भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण और जिला प्रशासन छतरपुर की संयुक्त प्रयास से किया जा रहा है। भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैलियों पर केंद्रित यह देश देश का शीर्ष समारोह है। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ख्याति प्राप्त है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। अगली खबर की तरफ चलते हैं। 19 फरवरी 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दिल्ली से वर्चुअल माध्यम से इंदौर के देव गोराडिया क्षेत्र में एशिया के सबसे बड़े गोवर्धन बायो सीएनजी प्लांट का लोकार्पण किया है। इंदौर में गोवर्धन बायो सीएनजी प्लांट बनने से वेस्ट टू वेल्थ तथा सर्कुलर इकोनॉमी की परिकल्पना साकार हुई है और इससे भारत की स्वच्छता अभियान भाग टू को नई ताकत मिलेगी और जिसके अंतर्गत आने वाले दो देशों, दो वर्षों में देश के सभी शहरों को कूड़े के पहाड़ों से मुक्त कर ग्रीन जोन बना दिया जाएगा। और इंदौर के प्लांट से जीएनजी के अलावा सौ टन जैविक खाद भी रोजाना प्राप्त होगा। इससे इंदौर शहर में हर रोज करीब करीब 400 बसें चलाई जा सकेंगी। यह प्लांट संपूर्ण एशिया महाद्वीप में जैविक अपशिष्ट से बायो सीएनजी का सबसे बड़ा और देश का पहला प्लांट देखने को मिलेगा।
Bio CNG plant PP model पर आधारित है। इस प्लांट की स्थापना पर जहां एक ओर नगर निगम इंदौर को कई वित्तीय भार वहन नहीं करना पड़ रहा है, वहीं दूसरी ओर प्लांट को स्थापित करने के लिए agency I E I S L New Delhi द्वारा नगर निगम इंदौर को प्रतिवर्ष ढाई करोड़ रुपए प्रीमियम के रूप में दिए जाएंगे। इस प्लांट में प्रतिदिन 550 एम टी गीले कचरे, घरेलू जैविक कचरे को उपचारित किया जाएगा, जिससे 17,500 किलोग्राम बायो सीएनजी गैस और 100 टन उच्च गुणवत्ता की ऑर्गेनिक कंपोस्ट का उत्पादन होगा। और इस प्लांट से उत्पन्न होने वाली बायो सीएनजी में से 50% गैस नगर निगम इंदौर को लोक परिवहन की संचालित बसों के उपयोग के लिए उपलब्ध होगा। शेष 50% गैस विभिन्न उद्योग और वाणिज्यिक उपभोक्ताओं को विक्रय की जाएगी। इंदौर नगर नगर का वेस्ट से सेग्रीगेशन उत्तम क्वालिटी का होने से इस प्लांट को इंदौर में स्थापित करने का निर्णय लिया है। प्लांट स्थापना के निर्णय के पूर्व उक्त कंपनियों ने गीले कचरे के गत एक वर्ष में 200 से अधिक नमूने लेकर परीक्षण करवाया था और परीक्षण के परिणाम के आधार पर यह तथ्य सामने आया कि गीले कचरे में मात्र जीरो दशमलव से पाँच, जीरो दशमलव पाँच से जीरो दशमलव नौ प्रतिशत ही रिजेक्ट उपलब्ध है और जो अन्य यूरोपीय देशों की तुलना में उच्च गुणवत्ता का होना पाया गया। और मुख्यमंत्री ने बताया कि इंदौर में झोला झोलाधारी इंदौरी अभियान का आगाज भी किया गया है। इंदौर नगरीय क्षेत्र स्लम बस्तियों को ग्रीन स्लम के रूप में विकसित करने का कार्य लगातार किया जा रहा है। और मुख्यमंत्री ने यह प्लांट इंदौर के आसपास के ग्राम से पशुपालकों और किसानों से गोबर अन्य कचरे को क्रय कर धन बनाने वाला संयंत्र होगा। अनेक परिवारों को इस प्लांट से स्थायी रोजगार भी मिलेगा और कचरे के साथ गोबर का उपयोग बैक्टीरिया डेवलप करने की प्रोसेसिंग में किया जाएगा। इंदौर में बाजार मूल्य से पाँच रुपये प्रति किलो कम कीमत पर सिटी बसों के लिए सीएनजी की उपलब्ध होगी। प्लांट में शुरुआती दौर में इक्कीस प्रतिशत और अगले तीन वर्षों में शत प्रतिशत सौर ऊर्जा का उपयोग होगा। इंदौर शहर को कार्बन क्रेडिट का लाभ भी मिलेगा। साथ ही इस प्लांट से आगामी बीस वर्षों तक इंदौर नगर में प्रतिवर्ष दो करोड़ अंठावन लाख प्रीमियम मिलता रहेगा इसे, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में आईआईटी इंदौर और institute of engineering and technology DAVV के वैज्ञानिकों ने मिलकर एक फिंगरप्रिंट बायोमेट्रिक सिस्टम तैयार किया है और जिससे नकली फिंगरप्रिंट का उपयोग कर होने वाले अपराधों की रोकथाम की जाएगी। इस महत्वपूर्ण शोध का पेटेंट भी कराया गया है। इस तकनीक की सहायता से बायोमेट्रिक मशीनों में ऐसा सेंसर लगाया जा सकेगा जो असली और नकली फिंगरप्रिंट की पहचान कर लेगा। व्यक्ति जैसे ही अपनी उंगली स्कैनर पर रखेगा, सेंसर उसकी पल्स भी पढ़ लेगा, नाड़ी भी पढ़ लेगा। इससे किसी मृत व्यक्ति के फिंगरप्रिंट के इस्तेमाल की आशंका भी समाप्त हो गई है। और नकली और असली फिंगरप्रिंट की पहचान करने में सफलता मिलने से आधार और बायोमेट्रिक से जुड़े सभी तरह के उपकरणों की सुरक्षा बेहतर हो ही सकेगी। और याद रहे, बैंकिंग क्षेत्र के साथ ही चोरी रोकने के लिए कई दफ्तरों और घरों में बायोमेट्रिक मशीनों का उपयोग किया जाता है। कई प्रतियोगी और भर्ती परीक्षाओं में भी बायोमेट्रिक मशीन का उपयोग किया जाता है। शोध के आधार पर नई बायोमेट्रिक मशीन मशीनों का उत्पादन होने के बाद नकली या मृत व्यक्ति के फिंगरप्रिंट का उपयोग नहीं हो सकेगा। कई बार हैकर्स फिंगरप्रिंट की छवि चुराकर उसका उपयोग आधार सिम बैंकिंग क्षेत्र में करने की कोशिश करते हैं। अभी बायोमेट्रिक मशीनों की अंग, मशीनें अंगुली की लकीरों को पढ़ती हैं और आगे की प्रक्रिया के लिए अनुमति दे देती हैं। नई तरह की मशीनों पर अंगुली के बाद सेंसर ब्लड की सेल्स और पल्स भी पता करेगा। शोध पर काम करने वाली देवी अहिल्या विश्वविद्यालय की institute of engineering and technology के प्रोफेसर शशि प्रकाश और आईआईटी इंदौर के प्रोफर प्रोफेसर विमल भाटिया हैं इसमें। ठीक है, नई नई तकनीकें आती रहती हैं। अगली खबर की तरफ चलते हैं। हाल ही में मध्य प्रदेश एड्स कंट्रोल सोसाइटी ने रिपोर्ट जारी की जिसमें बताया गया कि एड्स के हाई रिस्क ग्रुप में इंदौर पहले स्थान पर, यहाँ खतरा सबसे ज़्यादा है। एड्स वायरस की बात हो रही। दूसरे शहरों के मुकाबले इंदौर में फीमेल सेक्स वर्कर तो ज़्यादा है ही, लेकिन सबसे चौंकाने वाली बात यह है कि गे पुरुष से संबंध बनाने वाले पुरुष भी ज़्यादा है। गे के मामलों में ग्वालियर दूसरे, जबकि तीसरे और चौथे पर भोपाल का नंबर आता है। मध्य प्रदेश एड्स कंट्रोल सोसाइटी राज्य में हाई रिस्क ग्रुप के पचपन हजार लोगों में H I V, H I V और एड्स की रोकथाम के लिए गैर संचारी संस्थाओं के जरिए काम कर रही है। सोसाइटी हाई रिस्क कैटेगरी वाले लोगों को जागरूक करती है और एच I we screening कराने का काम भी करती है। जिनमें एच I we की पुष्टि होती है उनका इलाज करवाया जाता है। एच I V positive patient के सेक्स वर्क पार्टनर और बच्चों को भी एच I we screening कराई जाती है ताकि संक्रमण फैलने से फैलने से रोका जा सके। मध्य प्रदेश में हाई रिस्क ग्रुप में करीब बारह हज़ार एस एम एस मैन आप देखिए रिकॉर्ड में है और सबसे ज़्यादा पंद्रह सौ सत्तर इंदौर जिले में। ग्वालियर में आप देखें आठ सौ उनचास, जबलपुर में सात सौ पंचानवे, भोपाल में सात सौ छियासठ, वहीं आगर मालवा में आठ और सीधी में दो लोग डेड कैटेगरी के रिकॉर्ड में है। फीमेल सेक्स वर्कर के मामले में भी इंदौर पहले स्थान पर। प्रदेश में करीब पैंतीस हजार फीमेल सेक्स वर्कर की जानकारी एड्स कंट्रोल सोसाइटी के पास है। और सबसे ज़्यादा एफ डब्ल्यू एस यानी कि फीमेल सेक्स वर्कर इंदौर में पच्चीस सौ तेरह में है। इसके बाद छिंदवाड़ा में दो हज़ार चार सौ चौंसठ देखने को मिलेंगे। प्रदेश में इंजेक्टिंग ड्रग्स यूजर यानी इंजेक्शन सीरिंज के जरिए नशा करने वाले करीब आठ हज़ार लोग रिकॉर्ड में हैं। इनसे सबसे ज़्यादा आईडीयू कैटेगरी के लोग जबलपुर जिले में तेरह सौ तीन, भोपाल में बारह सौ तेईस और रीवा में दस हज़ार नवासी हैं। एड्स की रोकथाम के बारे में मध्य प्रदेश एड्स कंट्रोल सोसाइटी के प्रोजेक्ट डायरेक्टर के के डी त्रिपाठी ने बताया कि हाई रिस्क कैटेगरी में अलग अलग ग्रुप्स तक पहुंचने के लिए करीब अड़सठ लक्ष्यगत हस्तक्षेप परियोजनाएं चलाई जा रही हैं और इन प्रोजेक्ट के जरिए हाई रिस्क ग्रुप में एचआईवी की रोकथाम के लिए स्क्रीनिंग, यौन संबंधों के दौरान कंडोम का उपयोग और इंजेक्शन से नशा करने वालों सिरिंज उपलब्ध कराना है। एचआईवी संक्रमित को ए आई ए ई टी सेंटर से लिंक कराकर नियमित दवाओं उपचार मुहैया कराने का काम किया जा रहा है। मध्य प्रदेश में एचआईवी की स्क्रीनिंग के लिए करीब सोलह सौ बावन F I C T C संचालित किए जा रहे हैं, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा। अगली खबर की तरफ चलते हैं।
ये आप देखें, हाल ही में इन्फोसिस द्वारा मध्य प्रदेश के मुरैना स्थित बटेश्वर के 200 मंदिर समूहों का जीर्णोद्धार पुनः प्रारंभ किया गया है। और याद रहे, बटेश्वर मंदिर समूह के संरक्षण का कार्य 2005 में भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण के तत्कालीन क्षेत्रीय अधीक्षक के के मोहम्मद द्वारा शुरू किया गया था। 2005 से 2011 के मध्य 60 मंदिरों का जीर्णोद्धार किया गया था। ये मंदिर समूह शिव, विष्णु और शक्ति को समर्पित हैं। ये हिंदू धर्म की तीन प्रमुख परंपराओं शैव, वैष्णव और शाक्त का प्रतिनिधित्व करते हैं। मध्य प्रदेश के पुरातत्व निदेशालय के अनुसार गुर्जर प्रतिहार राजवंश के शासनकाल में 200 मंदिरों का यह समूह बनाया गया था। तो ये जानकारी भी आप लोग याद रखिए, रख लिया करिएगा। अगली खबर है आपकी 22 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश आयुष विभाग के टेलीमेडिसिन ऐप आयुष क्योर को प्रतिष्ठित स्कॉच अवार्ड द्वारा अखिल भारतीय स्तर पर रजत पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। और वैद्य आप वैद्य आपके द्वार योजना में विकसित आयुष क्योर क्योर ऐप को प्रतियोगिता के विभिन्न चरणों में विषय विशेषज्ञों और तथा प्रबंधन विशेषज्ञों द्वारा सराहा गया है और इसे जन सामान्य में अधिक से अधिक प्रचारित करने का सुझाव भी दिया गया है। और इस ऐप के माध्यम से नागरिक घर बैठे ही आयुष डॉक्टरों डॉक्टरों से परामर्श प्राप्त कर सकते हैं। ऐप के द्वारा ही रिपोर्ट भेजने, उपचार संबंधी दिशा निर्देश प्राप्त करने की सुविधा भी उपलब्ध कराई गई है। और मध्य प्रदेश में अब तक सैंतीस हजार से ज़्यादा यूजर द्वारा आयुष क्योर ऐप डाउनलोड किया जा चुका है। ऐप पर बुकिंग करने वालों में से अठासी प्रतिशत लोगों ने चिकित्सीय परामर्श प्राप्त किया है। आयुष विभाग द्वारा शुरू की गई वैद्य आपके द्वार योजना के जरिए घर बैठे आयुष चिकित्सा विशेषज्ञ से लाइव वीडियो कॉल द्वारा निःशुल्क चिकित्सा परामर्श लिया जा रहा है। इस योजना में आयुष की तीनों विधाओं आयुर्वेद, होम्योपैथी, यूनानी का लाभ लिया जा सकता है। और आयुष विभाग ने सामान्य जन को आयुष स्वास्थ्य सेवा सहजता से घर पर उपलब्ध कराने के मकसद से इसे योजना को टेलीमेडिसिन ऐप से उपलब्ध कराया है। ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। तेईस फरवरी, अगली खबर तेईस फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने युवाओं को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने के लिए प्रदेश में डिजिटल और स्किल विश्वविद्यालय की स्थापना करने की घोषणा की है। उच्च शिक्षा मंत्री ने कहा कि उज्जैन में डिजिटल और भोपाल में स्किल विश्वविद्यालय की स्थापना की जाने का प्रस्ताव है। मंत्री ने उज्जैन विश्वविद्यालय के प्रोफेसर और विभागीय अधिकारी को केरल विश्वविद्यालय का दौरा कर कंसेप्ट पेपर तैयार कर प्रस्तुत करने के निर्देश भी दिए हैं। और याद रहे, देश की पहली डिजिटल यूनिवर्सिटी केरल में स्थापित है। कोरोना काल में डिजिटल शिक्षा से युवा परिचित हुए हैं। डिजिटल विश्वविद्यालय के माध्यम से घर घर तक शिक्षा की पहुंच आसान होगी और विद्यार्थियों को विभिन्न क्षेत्रीय भाषाओं में भी शिक्षा प्राप्त हो सकेगी। कब कब हो जाए, कब कोरोना महामारी आ जाए, कब लॉकडाउन लग जाए, तो अब हमें डिजिटल शिक्षा पर भी दे देना है। अगली खबर है 24 फरवरी 2022 को मध्य प्रदेश के खेल युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने बताया कि प्रदेश की युवा क्रिकेट प्रेमी बेटियों के लिए देश की पहली शासकीय महिला क्रिकेट अकादमी शिवपुरी में खोली जाएगी। कहाँ? शिवपुरी में।
और यह प्रदेश की ग्यारहवीं अकादमी होगी। अब तक मध्य प्रदेश के एथलेटिक्स, शूटिंग, घुड़सवारी, वाटर स्पोर्ट्स, मार्शल आर्ट, पुरुष हॉकी, महिला हॉकी, बैडमिंटन, तीरंदाजी, पुरुष क्रिकेट अकादमी संचालित है। मध्य प्रदेश राज्य महिला क्रिकेट अकादमी के लिए 28 February से टैलेंट सर्च प्रारंभ होगा। इसमें 14 से 21 साल की खिलाड़ी शामिल हो सकेंगी। अकादमी के लिए पहला टैलेंट मैच 28 February और 1 मार्च को इंदौर में होगा। इंदौर, इसमें इंदौर और उज्जैन संभाग के सभी जिलों के खिलाड़ी शामिल होंगे। भोपाल, नर्मदापुरम और संभाग, सागर संभाग के जिलों के लिए भोपाल में 2 और 3 मार्च को टैलेंट सर्च होगा। जबलपुर संभाग के जिलों के लिए जबलपुर में 4 से 5 मार्च को और ग्वालियर एवं चंबल संभाग के जिलों के लिए शिवपुरी में 7 और 8 मार्च को टैलेंट सर्च होगा। खेल विभाग द्वारा सभी अकादमी में चयनित खिलाड़ियों को शिक्षा, आवास, भोजन, प्रशिक्षण किट की सुविधाएं निःशुल्क उपलब्ध कराई जाएंगी। अच्छी बात है, खेल के क्षेत्र में अगर बढ़ रहा इस तरह से बढ़ावा मिले तो। और अगली खबर 24 February 2022 को मध्य प्रदेश में हिंदी में पाठ्यक्रम करने वाले के संबंध में गठित हिंदी पाठ्यक्रम द्वारा उच्च समिति की बैठक में प्रदेश के चिकित्सा शिक्षा मंत्री विश्वास कैलाश सारंग ने कहा है कि हिंदी में एमबीबीएस की पढ़ाई की पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरुआत गांधी मेडिकल कॉलेज से होगी। और मंत्री विश्वास सारंग ने कैलाश सारंग ने बताया कि हिंदी प्रकोष्ठ का विधिवत गठन कर सुव्यवस्थित पाठ्यक्रम तैयार किया जा रहा है। इसमें अलग अलग क्षेत्र के विशेषज्ञ शामिल हैं और समानता रूप से हिंदी माध्यम से पढ़े छात्रों को सहायता के तौर पर यह व्यवस्था की जा रही है। अंग्रेजी के साथ हिंदी की पुस्तकें भी उपलब्ध कराने की तैयारी है। और नवाचार के रूप में प्रथम वर्ष 3 विषयों की पुस्तकों का रूपांकन रूपांतरण व्यवहारिक पक्ष को ध्यान में रखकर किया जा रहा है। देवनागरी का उपयोग कर विद्यार्थियों को टूल और प्लेटफॉर्म उपलब्ध कराया जा रहा है। मंत्री सारंग ने कहा है कि पुस्तकों का वॉल्यूम क्रमबद्ध होगा। सब वॉल्यूम बनाकर अप्रैल मई में पाठ्यक्रम की शुरुआत की जाएगी। कॉपीराइट का भी पालन सुनिश्चित किया जाएगा। और मेडिकल कॉलेज की फैकल्टी को भी हिंदी में विद्यार्थियों को समझाते हुए क्लासेस लेने के निर्देश दिए गए हैं। 3 विषय के लिए 3 बार रूम भी बनाए जा रहे हैं। भोपाल में एनाटॉमी और बायोकेमिस्ट्री, इंदौर में फिजियोलॉजी का बार रूम तैयार किया जाएगा और इसमें विषय के रूपांतरण के सत्यापन की जांच होगी। विद्यार्थियों की सुविधा के लिए हिंदी लेक्चर की ऑडियो वीडियो बनाकर YouTube चैनल के माध्यम से उपलब्ध कराना कराने का भी प्रयास किया जाएगा। उन्होंने कहा मध्य प्रदेश देश का पहला राज्य होगा जिसमें जिसने इस नवाचार की शुरुआत की और आगे लागू करने में मध्य प्रदेश अग्रणी रहा है। अच्छी बात है, शिक्षा जो चिकित्सा की शिक्षा है वो अब काहे में दी जाएगी, हिंदी में दी जाएगी। 25 February 2022 को मध्य प्रदेश के राज्य शिक्षा केंद्र संचालक धनराज धनराज राजू एस ने संस्था पीपल के सहयोग से तैयार की गई पुस्तक हमारे शिक्षक हमारे प्रेरणा स्रोत के तीसरे और चौथे संस्करण का वर्चुअल लोकार्पण केंद्र के एडुसेट वीडियो कॉन्फ्रेंस के कक्ष से किया है। और दीक्षा पोर्टल पर उपलब्ध प्रशिक्षण कार्यक्रमों पर आधारित शिक्षकों को प्राप्त नवीन शैक्षणिक जानकारियों, अकादमिक अनुभवों और विचारों को अन्य शिक्षकों से साझा करने, उनके प्रयासों को प्रेरित करने के लिए राज्य शिक्षा केंद्र के द्वारा सहयोगी संस्था पीपल के सहयोग से यह पुस्तिका तैयार की गई है। हमारे शिक्षक हमारी प्रेरणा स्रोत बुकलिस्ट के अंतर्गत वर्तमान में 4 संस्करण तैयार किए गए हैं और जिनमें आप देखें 235 शिक्षकों के विचारों, अकादमिक प्रयासों को संकलित किया गया है। और स्कूल स्कूल शिक्षा विभाग द्वारा शिक्षकों के व्यवहारिक उन्नयन की दृष्टि गस्ती एम राइज स्कूल्स व्यवसायिक उन्नयन कार्यक्रम संचालित किया जा रहा है। कार्यक्रम के एक महत्वपूर्ण घटक में शिक्षकों के ज्ञान कौशल अभिव्यक्तियों को सतत रूप से सुदृढ़ बनाने के लिए भारत सरकार की दीक्षा पोर्टल पर कुल उनचास गुणवत्तापूर्ण डिजिटल प्रशिक्षण संचालित किए गए हैं। और यह शिक्षकों को डिजिटल माध्यमों से उनकी गति के अनुसार रोचक और आनंदमय तरीके से सीखने सिखाने की विधियों, विषयवार कठिन अवधारणाओं पर प्रशिक्षण प्रदान करता है। तो ये भी आप देखेंगे। और इस तरह से आप देखेंगे February 2022 में जो घटनाएं थी उनके बारे में भी एक ओवरव्यू हम लोगों ने ले लिया है। अगली क्लास में हम लोग मार्च 2022 में जो घटनाएं घटी थी उनके बारे में देख लेंगे। आपके कोई सवाल हो, मेरे लिए कोई सुझाव हो तो आप लोग नीचे बता सकते हैं, ज़रूर बताइएगा, ठीक है।